पापा हमारी टीचर बता रही थी कि 15 अगस्त को हम इंडिपेंडनेस डे सेलिब्रेट करते हैं क्योंकि हमें आजादी मिली थी उस दिन पर मुझे समझ नहीं आता ये आजादी आखिर है क्या भरत आजादी एक एहसास है रायदम आजादी को छू नहीं सकते आजादी नाम के किसी इंसान को देख नहीं सकते पर आजादी एक बहुत गहरा एहसास है आज हमारे जीवन में आजादी इस हद तक मिल चुकी है कि हम शायद यही भूल गए हैं कि यह आजादी कमाई गई है बिटा कई सारे भगवानों ने इंसानों के रूप में जन्म लिया था जिन्ने आज हम Freedom Fighters यानी सुतंद्रता सेनानी कहते हैं और यह आजादी उन्ही इनसान रूपी भगवानों के प्राणों का मोल है पर पापा आजादी के माईने क्या हैं अगर हम आजाद नहीं भी होते तो क्या फर्क पड़ता हमारे आम जीवन में पड़ता सिर्फ फर्क नहीं पर यह जीवन ही कुछ अलग होता आज यहाँ बैट के जो हम खुले में सांस ले रहे हैं ना, इस सांस तक में वो बात नहीं होती तेरा फेवरेट सबजेक्ट हिंदी नहीं होता या फिर कहूं हिंदी सबजेक्ट ही नहीं होता तेरा वो फेवरेट क्रिकिट प्लियर है न वो इतनी फक्र से अपनी जर्सी में इंडिया का फ्लाग न लगा पाता 15 अगस्त एक आम दिन होता और 26 जनवरी से भी हमें कुछ खास लगावना होता हमारा प्यारा भारत ता उम्र एक बाजार बनके रह जाता और हमारा कच्चा माल इंगलैंड में पका के हमें ही महंगे दामों में आज भी बेचा जाता युद्ध लड़े जाते आज भी और हमारा बोया अउगाया और काटा हुआ खाना छीन कर युद्धों में फूख दिया जाता आज भी और विंस्टन चर्चिल को हिटलर से कम बता कर हमारे कार्यालों में पूजा जाता आज भी अवारी मौतों के लिए ब्रीडिंग लाइक रैबिट्स जैसे शब्दों का प्रियोग होता आज भी डॉक्स और इंडियन्स आर नॉट अलाउट के बोट्स दिख जाते शायद हमें कुछ क्लबों कुछ घरों के बाहर आज भी सैनिक हमारे युद्ध उनके ये क्रम होता आज भी पर हाँ शायद 5 ट्रिलियन डॉलर जैसा बड़ा सपना आज भारत नहीं देख रहा होता क्योंकि 45 ट्रिलियन डॉलर के रिसोर्स भारत में होते आज भी भारत इस भारत की मिट्टी आजादी है इस जंडे की शान आजादी है हमारी रगों में दोड़ता वो गरम खून आजादी है तेरा पूछना की आजादी क्या है ये सवाल आजादी है